होगा ujjivan SFB फाइनेंस होगा। हमने देखा है कि इस Share में जो है कंपनी के लगातार जो है लोन ग्रोथ में सुधार देखने को मिल रहा है और आरओई देखिए वहाँ भी कहीं ना कहीं थोड़ा सा सुधार तो देखने को मिला है। रिटर्न अभी तक जितने शेयरों में हमने चर्चा की उसमें सबसे कम रिटर्न है, लेकिन फिर भी इस साल छियासी परसेंट का रिटर्न है। दो साल ये शेयर चला नहीं, निगेटिव बीस परसेंट का रिटर्न देखने को मिला, लेकिन इस साल एक शानदार रैली देखने को मिली है। आशीष सर, क्या राय होगी ujjivan small finance bank पे?
देखिए, मेरे पास मुताबिक डेफिनेटली होल्ड करना चाहिए। इसमें एक टारगेट है 75 का सिक्स मंथ्स का, पर मेरे मुताबिक अगर आप इसको, अगर आपके पास जल्दी नहीं है पैसा लेने की मार्केट से, तो आप इसको थोड़ा लंबा भी होल्ड कर सकते हैं, दो तीन साल का नजरिया भी रख सकते हैं। कि जो टर्न अराउंड हुआ है उसके बाद मेरे को लगता है कि एक, एक बहुत अच्छा ग्रोथ आना चाहिए बैंक में, और अगले अगर लॉन्ग टर्म के लिए रखें तो और भी बेटर है, बट अदरवाइज छह महीने का अगर अवधि है आपका होल्डिंग का तो 75 तक का टारगेट आना चाहिए।
में करीब पचहत्तर रुपये के लक्ष्य के साथ आप शेयर को होल्ड कर चल सकते हैं। यहाँ से और मजबूती देखने को मिल सकती है। घर वापसी जो हुई है अच्छी हुई है और मजबूती आगे भी देखने को मिल सकती है। अविनाश सर, आपकी क्या राय है?
यहाँ पे इनफैक्ट you know hold की राय दूंगा, क्योंकि देखिए पहली बात तो ujjivan small finance bank में ujjivan फाइनेंशियल सर्विसेज का मर्जर होने वाला है, वो भी बेनिफिट आएगा। प्लस जिस प्रकार के नतीजे अभी फर्स्ट हाफ तक आ गए हैं, सब पैमाने पे अगर आप एसेट क्वालिटी देखें, लोन बुक ग्रोथ देखें तो बहुत ही स्ट्रांग है और मुझे लग रहा है कि अगले छह महीना भी काफी अच्छा ग्रोथ you know bank के मैनेजमेंट के कमेंट्री से you know दिख रहा है। तो यहाँ पे uh, मेरा ख्याल से सिक्स टू ट्वेल्व मंथ्स हमारा जो व्यू है वो करीबन सेवेंटी रुपीज है, तो यहाँ पे होल्ड करने की राय है।
होल्ड करने की राय होगी और जिस तरीके से हमने देखा होल्डिंग कंपनी के साथ जो रिवर्स मर्जर हो रहा है उसमें इस कंपनी को सीधे तौर पर फायदा होता हुआ दिख रहा है। अब तक हमने अलग अलग सेक्टर्स की कंपनियों की बात की, हमने टेक्सटाइल सेक्टर की कंपनी की बात की, हमने ujjivan फाइनेंस की बात की, इसके अलावा हमने जो है इलेक्ट्रॉनिक्स गुड्स से इलेक्ट्रॉनिक्स सेगमेंट जुड़ी आईटीआई कंपनी की बात की। अब थोड़ा सेक्टर को बदलते हैं, फार्मा की बात करते हैं। हमने देखा है कि इस साल फार्मा शेयरों के लिए भी काफ़ी बेहतर रहा, खासतौर पर mid cap small cap pharma share में देखिए एक अच्छी रैली देखने को मिली। इसमें जो एक शेयर है ग्लेनमार्क फार्मा, इस साल हमने देखा एक शानदार रैली देखने को मिली। हालांकि इस शेयर की बात करें तो इसकी सेहत जो है बीते दो साल 2020 से 2022 तक थोड़ी खराब देखने को मिली, गिरावट देखने को मिली, लेकिन इस साल एक अच्छी रैली देखने को मिली, इक्यासी परसेंट की मजबूती देखने को मिली है। ग्लेनमार्क फार्मा को, ग्लेनमार्क फार्मा को लेकर क्या राय होगी आपकी अविनाश सर? जिस तरीके से हम देख रहे हैं कि कंपनी पर कर्ज की चिंता थोड़ी कम हुई है, इसके अलावा भारतीय जो घरेलू घरेलू कारोबार है वहाँ थोड़ा सुधार बनता हुआ दिखा है।
नहीं बिल्कुल, देखिए लेकिन आ, मुझे लग रहा है कि ग्लेनमार्क फार्मा में ऑलरेडी जो बढ़त हो चुकी है उसमें ज्यादातर ये पॉजिटिव फैक्टर्स ऑलरेडी डिस्काउंट कर चुके हैं। हालांकि आगे का भी रोड मैप काफी स्ट्रांग है। सबसे बड़ा कारण जो बढ़ने का है वो ये है कि ग्लेनमार्क लाइफ साइंसेज इनको you know बेचने का ये जो डिसीजन लिया है वो बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि काफी हद तक जो कर्जा ग्लेनमार्क फार्मा में है वो रिपे कर पाएंगे। तो मेरे ख्याल से देखिए अगले छह बारह महीने का व्यू तो पॉजिटिव है, लेकिन हम यहाँ पे और एक दो क्वार्टर्स कंपनी के परफॉर्मेंस के वेट करेंगे और उसके बाद ही हम उनको एक नया फेयर वैल्यू देंगे, लेकिन जिनके पास है वो स्टॉक होल्ड करें।
पास है उस शेयर को होल्ड करके चल सकते हैं और सीधे तौर पर जैसा कि बता भी रहे हैं अविनाश सर कि ग्लेनमार्क ग्लेनमार्क लाइफ को जो बेच रहे हैं उसका जो है सीधे तौर पे फ़ायदा होता हुआ दिखेगा, कहीं ना कहीं इनका कर्ज कम होता हुआ दिखेगा। आशीष सर, आपकी क्या राय होगी ग्लेनमार्क फार्मा को लेकर?
Uh, मैं भी काफ़ी पॉजिटिव हूँ ग्लेनमार्क फार्मा को लेके। मेरे मुताबिक फ्रेश बाइंग भी कर सकते हैं। टारगेट वन थाउजेंड है, जो कि मेरे मुताबिक अगेन फोर फोर चार पाँच महीने में आना चाहिए। और uh, मेरे मुताबिक कंपनी का टर्न अराउंड काफ़ी रियल है। और दूसरा एक फार्मा में वैसे भी तेज़ी आ रही है, सेक्टोरियल अगर देखा जाए तब भी काफ़ी अच्छे टेलविंड्स हैं और इस कंपनी का काफ़ी अच्छा टर्न अराउंड हुआ है और काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स आने की उम्मीद है। तो मेरे मुताबिक ना सिर्फ होल्ड, आप फ्रेश बाइंग भी कर सकते हैं।
के पास है आप होल्ड कीजिए, नहीं चाहें तो आप नई खरीदारी करके चल सकते हैं। हज़ार रुपये के लक्ष्य के साथ खरीदारी करने की सलाह दे रहे हैं आशीष, उनको लगता है यहाँ से मजबूती देखने को मिल सकती है। अविनाश को भी लगता है कि यहाँ से आपके पास है तो होल्ड कीजिए, नौ सौ छत्तीस रुपये तक का लक्ष्य देखने को मिल सकता है, यहाँ से और अच्छी मजबूती देखने को मिल सकती है। लक्ष्य दिखेगा उनको, उनका, उनका कहना है अविनाश सर का कि होल्ड करके चलिए, यहाँ से मजबूती देखने को मिल सकती है। जबकि आशीष सर को लगता है कि एक हज़ार सत्तर रुपये तक का लक्ष्य अगले दो से तीन महीने में, चार महीने में देखने को मिल सकता है, चार महीने में देखने को मिल सकता है।